Infinix Note 40 5G में जो camera setup दिया है, वो कई लोगों को confuse करना है rare में 108 मेगापिक्सल का main camera और बाकी 2-2 मेगापिक्सल के macro और depth sensor है और front में 8 मेगापिक्सल की selfie है तो इसका एक detailed camera taste तो बनता है ये रहे वो सारे camera sample जो Note 40 X 5G से capture किये गए है Let's get started जानता हूँ ये वीडियो थोड़ी लेट है पर सुमित कुमार भाई ये फोन खरीदना चाहते है और उन्हें camera quality कैसी है ये जानना था और मैंने उनसे आज वीडियो देने का वादा भी किया था जैसा कि आप लोग जानते हैं मेरे subscriber मेरी जान है और आप मेरे लिए family से कम नही सबसे पहले उसी की फोटोग्राफ हम यहां पर देख लेते यह देखिए यह लिया हुआ फोटोग्राफ है उपर सकाई नीचे फोर ग्राउंड आप देखी सकते हैं कुछ इस तरह के से कैप्चर करता है हां सकाई में थोड़ा सा वाइटी स्टोन आड करनी की कोशिस इंफ अच्छे फोटोग्राफ देख लेते अब यहां पर देख सकते हैं इस पोटोग्राफ के अंदर इंफिरीस नोट फॉर्टी एक्स-फाइजिया कैमेरा अच्छा काम करता हुआ यहां पर सकाई को डेफिनेटली ओवर सैचुरेट या फिर वाइटी स्टोन ज्यादा आड करनी कोशिश नहीं की है जो जैसा है वैसा ही कैप्चर करनी कोशिश करता हूं मुझे यहां पर दीख रहा है और सकाई को और फॉर्गाउंड को अच्छी से यहां पर ड्रोच वाले पार्ट को ज्यादा डारकर करनी की कोशिश करता हूँ लग रहा है पर उतना ज्यादा इश्वों कुझे नहीं लगता है तो टिक्टा कलस और डीटेलिक आपको यहां पे 100 मेगापिक्सल का कैमेरा कैप्चर करके देखा बाकि यह पोर्टे शॉट देखे दोस्तों 100 मेगापिक्सल के मीन कैमेरा से लिया हुआ यह पोर्टे शॉट बैग्राउंड को कितना अच्छे से ब्लर किया है और डीटेलिंग के लिए मैं जूम करके दिखा हूँ तो एस ड के लिए फोटोग्राफ देख सकते हो तो कुछ इस प्रका के कला से आप इंफिनिक्स नोट फोटी एक्स फाइजिगा कैमेरा कैप्चर करता है बैग्राउंड को ब्लर वगरे दिखें कुछ इस प्रकार से करता है यह ब्लर आप बाद में पोटो प्रोसिसिंग के टाइम प यहां पर देख लेते इंडोर करनेशन में लिया हुआ यहां पर यहां पर इंफिनिक्स नोट फोटी एक्स फाइजिगा कैमेरा अड़ करता हूँ देखू तो हां डिटेलिंग अच्छी काप्चर कर रहे कोई इस नहीं है अब 3X जों भी आप यहां पी इस कैमेरा से कर सकत करने के बाद भी यहां पर अच्छी डिटेलिंग कैप्चर करता है यार इंफिनिक्स नोट फोटी एक्स फाइजी का कैमेरा थोड़ी रेडिस्टोन यहां पे भी मुझे लग रही है अगर आप इस वाले पार देहान दो गे तो आपको समझ में आयागा कि जी हां थोड़ी रेडिस्टोन यार करता ही है पर उतना ज्यादा वीजिबल हो नहीं है डिटेलिंग आपके सामने है नेक्स पोटोग्राफ देख लेते चले रात में लिया हुआ एक पोटोग्राफ मैं आपको यहां पी दिखा देता हूँ तो यह नाइट शॉट है यूमन शॉट है और इ स्कीन को अच्छे से कैप्चर करता है रात के अंदर डीटेलिंग भी अच्छी कैप्चर कर रहा है कोई ऐसा इसमें इशू नहीं लग रहा है मुझे थोड़ा रेडिस्टोन यहां पे भी आड़ कर रहा है यार स्कीन की ऊपर ठीक है नॉट वीजिबल वेरी मैस तो इतना क फिनिक्स की तारिफ करना चाहूंगा इसकाई को इसने एकदम ज्यादा काला करने की कोशिश नहीं कि रात के अंदर ने तो बाकी फोन इस प्राइस रेंज के अंदर बजट सेक्शन के अंदर स्काय को एकदम काला ही कर देते पाकि डीटेलिंग कुछ इस प्रकात की इस पोटोग्राफ में डीटेलिंग होगे जों करके दिखा तो जी अच्छे डीटेलिंग काप्चर करता है लाइट सोस को और एक्सपोस तो नहीं पर थोड़ा एक्सपोस करता हुआ मुझे यहाँ पी इस पोटोग्राफ के अंदर दिख रहा है चलिए दूसरा शौट में के कैमेरा से रात के अंदर तो अच्छी सेल्फिज आप कैप्चर कर पागे कोई इसमें इसमें यह चलिए डेलाइट कंडिशन में कैप्चर किया हुआ चलिए जूम करके देखते एक बार फिर से डीटिलिंग आप सब के सामने आट मेगा पिक्सल का सच में कैमेरा यहां पर अच्छे सेल्फिज आपको दिखा हूँ तो चलिए मैक्रो शॉट हम यहां पर दिख लेते दो मेगा पिक्सल का मैक्रो कैमेरा है तो मैक्रो शॉट में तो कुछ कहीं नहीं नहीं अच्छी पोडोक्रोसे सीगे यहां पर डीटेलिंग वगरे आपके सामनी तो अच्छी डीटेलिंग मैक्रो शॉट के अंदर नोट 40x5G का कैमेरा आपको कैप्चर करके देगा कोई इसमें मुझे यहां पर प्रॉब्लेम ही लग रही है और एक उनका पेटेंटिक फीचर आपको पताएं इंफिनिक्स के अंदर हम स्काय को जैसे चाहें वैसे चेंज कर सकते हैं इस तरीके से आप स्काय को इंफिनिक्स नोट 40x5G की कैमेरा में चेंज भी कर सकते हो तो यह फीचर तो और इनके अंदर मिलता है चल इस टोन यहां पर फिर वाइट कलर करने के कोशिच जरूँ से इंफिनिक्स नोट 40x5G का कैमेरा करता है यह यहां पर मुझे दिक्कत लग रहे तो कुछ इस तरीके के जूम पोटोग्राप आप कैप्चर कर पाओगे उतना ज्यादा इंप्रेस नहीं हूं मैं जूम पोटो वीडियो पाइच्छे लेते हैं और इस प्रकार के आपको इनफिनिक्स नोट 40x5G कैमेरा में मिल जागी पाकि स्टॉप करके अगर मैं कलर कैप्चरिंग वगर यह दिखा हो तो वीडियो के अंदर कलर अच्छे से कैप्चर कर रहा है कोई इसमें नहीं है स्काय को और पोर अच्छे किया है तो अच्छे वीडियो आप इनफिनिक्स नोट 40x5G कैमेरा से कैप्चर कर पाऊगे और हाँ यहां यहां से आपको यह वीडियो दिखा हूं तो डायनमिक रेंज को भी अच्छे से मैनेज करता है तो डेफिनिटली आप अच्छे फोटोग्राफ और वीड सिखा देता हूं तो यह दोस्तों जो मोशन वीडियो है डेलेट कंडिशन में कैप्चर किया हुआ तो कुछ इस प्रकार के स्लो मोशन वीडियो आप यहां पी कैप्चर कर पाऊगे स्टॉप करके दिखा हो तो कलर कैप्चरिंग ठीक है स्काइग को ओवर वाइट इस या फिर एको स्लो मोशन वीडियो के अंदर भी नहीं करता है तो ठीक टा जुमुशन वीडियो भी आप यहाँ पी इसकी कैमेरा से कप्चर कर पाऊ के नाइट मे के अंदर अगर आफ वीडियोद करो jail हिए देख लेते रात के अंदर लेया हुआ यह वीडियो दोस्तों जैसा स stability के बारे में पहले ही बात की थी कुछ इस प्रकार की stability यार आपको मिल जाते हैं stability से मैं उतना ज़्यादा कुछ नहीं हो पर हां रात के अंदर वीडियों में भी यह यहाँ पर श्काय को ज्यादा डर्क या फिर काला नहीं करता है स्काय को जैसा है वैसे ही रखनी पोची करता है तो इस बात के लिए थामस अप नोट 40X 5G कैमेरा को बनता ही है और लाइट सोर्स को वीडियो के अंदर थोड़ा एक्सपोज किया है पर उतना ज्यादा भी एक्सपोज नहीं किया है ठीक ठाकी वीडियो कहूंगा मैं यार अन लेता हूँ तो यह 8 मेगापिक्सल के से लिया हूँ और यहाँ पे सेलफी कैमेरा के अंदर भी मैं 100% इंप्रेस हो देखिए ना बाइटेलिंग स्कीन के उपर डिटेलिंग वगरे देखिए क्या कमालगी आपे कैप्चर कर रहा है और हाँ स्काय को अगर मैं देखूं यहा यह जो इशू है यह अपडेट के बाद इंफिनिक्स कर देखा बाकि अच्छे सेलफी शॉट्स आप यहाँ पर जरूस से कैप्चर करोगी यह हमारे साकिप भाई है टिकनोरीज भाई की टीम से चलिए तो अच्छे फोटोग्राफ सामें वीडियो ग्राफ आप नोट मुझे प्रॉब्लेम लग नहीं रहे है या सेलफी शॉट्स से मैं तो डेफिनिटली यहाँ पर इंप्रेश हूँ सेलफी शॉट्स बहुत अच्छे आप यहाँ पर कैप्चर कर पाऊ कि कोई इशू नहीं है और एक्साट मेंगा पिक्सल का कैमेरा भी अच्छी डीटीलिं ओर इंफिनेस हॉट्ट फिप्टी फाइजी खरीदी या फिर मोटो जी फॉट्टी फाइजी देख लिए नीच वाली वीडियो देखिया है मैं मिलूंगा आपको ऐसे ही एक और ने वीडियो में तब तक असते रहे हैं मुस्कुराते रहे हैं धन्यवाद